थारा सौ उननीस की बात है कि एक दिन एक ब्रिटिश अफसर जॉन स्मित शिकार की खोज में अजन्ता गाउं के पास तक महुच गया मगर उसे इस बात का पता ना था कि वह किस गाउं के पास है वह बहुत देर तक पहाड़ियों में मारा मारा घूमता रहा किन्तु शिकार ना पासका अचानक उसे एक लड़के की करकश आवाज सुनाई दी शिकारी कैप्टन ने अपने कदम तेज किये और आवाज तक पहुच गया लड़के ने जब यूरोपियन सहब को देखा तो शेर के मिलने का स्थान बता कर बख्षिश के लालच में उसने सामने के पेड़ों के जुर्मुट के बीच से एक स्थान की ओर संखेत किया और बोला साहब वह देखो साहब ने उंगली की दिशा में जो कुछ देखा वह शिकार नहीं था बलकि घनी हरीतिमा के अंतराल में बैंगनी पत्थरों के खंबों के बीच सुनहरे लाल रंग में कुछ ऐसी चीज थी जिससे कैप्टन साहब प्रसन्न हो गये वे एक ऐसी नायाब चीज का पता दुनिया को देने जा रहे थे जो वास्तुकला की दृष्टी से निश्चय ही महत्व पूर्ण थी उन्होंने तुरंत गाउं वालों से कुलहाडी, भाले और टौर्च लेकर पहुँचने को कहा और इस प्रकार उस लड़के की मदद से पूर्चने का रास्ता साफ हो सका, फल स्वरू, सारा जगत बौध कला की इस महान अनुपम उपलब्धी से परिचित हो सका, हाँ या नहीं में उत्तर दें सही मेल कीजिए कथा को गद्यांच के अनुसार क्रम दें सभ्चों अनुपम नहीं